Hello and welcome to the studio members. Godrej property को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हमने गोदरेज प्रॉपर्टी को सिलेक्ट किया है, स्टॉक सिलेक्शन क्या है हमारा आज का, कैसे हमने स्टॉक को सिलेक्ट किया है एंड सेकंड पॉइंट स्टॉक्स को ट्रेड कैसे किया है। एज यूजुअल जैसे हर बार हम बताते हैं, डेली टाइम फ्रेम पर एनालिसिस करिए एंड लोअर टाइम फ्रेम पर एनालिसिस करिए। तो गोदरेज प्रॉपर्टी के थ्रू आज इस एक पॉइंट को और अच्छी तरह से और डीप में समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी हम लोग हैं डे टाइम फ्रेम पर। अब डे टाइम फ्रेम पर क्या इसके अंदर वाह मूव अच्छे अच्छे आ रहे हैं एंड ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। So okay order book, position book open करते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल इस वक्त का देखिए जो क्वांटिटीज हमने शॉर्ट की, 450 क्वांटिटी शॉर्ट की हैं और इस वक्त का जो प्रॉफिट चल रहा है हमारा 3300 रुपये के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है एंड एक ठीक ठाक और डिसेंट सा प्रॉफिट हमारा रन हो रहा है। एंड ऑर्डर बुक में देखिए स्टॉप लॉस सोलह सौ चौवालीस रुपये पर हमारे स्टॉप लॉस लगे हुए हैं 450 क्वांटिटीज़ के एंड 1637 पर हमारे ट्रेड्स सारे के सारे एक्टिव हो चुके थे। एंड पोजीशंस देखिए प्रॉफिट्स फिर इंक्रीज हुए हैं, फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास हम इसके अंदर बने हुए हैं। एक ठीक ठाक क्वांटिटीज़ के साथ हम आज का ट्रेड अपना Execute करे हुए हैं। एंड अब हम बढ़ेंगे जो हमने कहा था आपसे स्टॉक सिलेक्शन। एक सिंपल से Screener के बारे में हमने आपसे डिस्कस किया था, फटाफट स्टॉक Screener के बारे में। आज हम क्या करेंगे, उस स्कैनर को आप लोगों को देंगे, आप लोगों के साथ उसको शेयर करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम इसका लिंक भी डाल देंगे, आप लोग यहाँ पर पहुँच जाना। और इसके थ्रू करना क्या है कि जैसे देखिए फटाफट स्टॉक Screener में जब आप आओगे तो यहाँ पर इसको हम लोग बिल्कुल बेसिक से ओपन करते हैं, शुरुआत से ओपन करते हैं। गूगल पर जाने के बाद में आपको क्या लिखना है यहाँ पर, यहाँ पर देखिए क्योंकि हम सर्च कर चुके हैं तो सबसे ऊपर ही आ गया है फटाफट स्टॉक Screener. यहाँ पर देखिए इंडिया, ये जो इंडिया लिखा है ना, फटाफट स्टॉक Screener डॉट इन, इसके ऊपर आप क्लिक कर दो। यहाँ पर जो सबसे पहला ऑप्शन आएगा click here to open free Fatafat stock Screener, click कर दीजिए। इतने सारे ऑप्शंस आपके पास आ जाएंगे। देखिए कॉलम ना A B C D E F G H I J K L M N N K L M N. अभी हमें करना क्या है, एन पर हम चलेंगे एंड एन पर पहुंच जाने के बाद में जेड टू ए कर देंगे। और ये एन है क्या, इसके ऊपर जब आप इसको पढ़ोगे तो देखिए लिखा है screeners today pre opening volume as a percentage to five days average pre opening volume. Previous five days के प्री ओपनिंग मार्केट में जिन भी स्टॉक्स के अंदर की volume है उनको एवरेज करके जिसमें सबसे ज़्यादा volume होती है आज के दिन में, ऐसे स्टॉक्स को ला करके ये स्टॉक आपको दे देता है। रियल एस्टेट सेक्टर का स्टॉक है Godrej properties and Godrej property को ही आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। देखिए गोदरेज प्रॉपर्टी हमारे पास आया एंड इसने क्या किया था, इसकी एनालिसिस अब क्या होगी हायर टाइम फ्रेम पर, इसको भी हम करेंगे। लेकिन स्टॉक को सिलेक्ट कैसे करना है, जैसे कि आपको हाई मोमेंटम स्टॉक्स को देखना है। अब ऐसा नहीं है कि रोज़ रोज़, क्योंकि स्टॉक्स इसमें रोज़ आएंगे, हमें ये देखना है जितने ए कैटेगरी के स्टॉक्स हैं। अभी सी और बी को छोड़ दीजिए, है ना। ए कैटेगरी के जितने भी स्टॉक्स हैं आप सिर्फ उनको देखना, और आपके पास अगर ए कैटेगरीज के जो स्टॉक्स आते हैं ना, सिर्फ उनको ट्रेड करने की कोशिश करना। सी में काफ़ी सारी एनालिसिस करने की जरूरत पड़ती है, हमें कंफर्मेशंस लेने की जरूरत पड़ती है, इसलिए जो ए कैटेगरी के हमारे स्टॉक्स हैं, बेसिकली इसमें आपको निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स मिल जाएंगे ए कैटेगरी वाले, आप उनको उठा करके ट्रेड करो। और उन्हीं ए कैटेगरी के स्टॉक उठाओ जो कि आपके फर्स्ट टेन की लिस्ट में बने हुए हैं, मतलब कि ये वाले, इनके अंदर जो ए कैटेगरी के स्टॉक्स हैं इन्हीं को लेकर के ट्रेड कीजिए। हम जो ट्रेड कर रहे हैं आप सी को करो, पहली चीज़। दूसरा, क्या सी कैटेगरी के स्टॉक्स को आप ट्रेड नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हो, थोड़ा सा समय दीजिए इसको। फिर सी कैटेगरी के स्टॉक्स जैसे गोदरेज प्रॉपर्टी है ना, इसको ले उठाइए, इसको धीरे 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 करके आप कम क्वांटिटीज़ के साथ में, पेपर ट्रेड नहीं, कम क्वांटिटीज़ के साथ में इसको आप ट्रेड करो और फिर इसके अंदर क्वांटिटीज़ अपनी इंक्रीज कर दो। और ए कैटेगरी के जो स्टॉक्स होते हैं इसके ऊपर थोड़ा सा बिलीव करके आप काम कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं। अभी हमने क्या डिस्कस किया, सी कैटेगरी और ए कैटेगरी के स्टॉक्स को। ए कैटेगरी को सबसे ऊपर रखिए आप, और सी कैटेगरी के जितने भी स्टॉक्स आते हैं उनको आप अपनी वॉच लिस्ट में रखो और उसको देखो, ऑब्जर्व करो और कम क्वांटिटीज के साथ ट्रेड करो, पहली चीज़। तो स्टॉक को हमने कैसे सिलेक्ट किया और कैसे आप सिलेक्ट कर सकते हो, ये चीज़ अभी हमने डिस्कस किया आपसे। और आज हमने स्टॉक को कैसे सिलेक्ट किया है, अब गोदरेज को कहाँ से लिया है, ये भी हमने आपको बताया। ओके, जितना जेन्युइनली हम आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, जिस हिसाब से हम चाहते हैं कि इंडिकेटर्स के थ्रू बहुत से लोग लॉस करते हैं, कंसिस्टेंटली प्रॉफिट करना वो भी इंडिकेटर्स के माध्यम से बहुत बड़ी बात होती है। आज नहीं तो कल आपको Price Action के ऊपर शिफ्ट होना ही पड़ेगा। अब यहाँ पर भी देखिए, ये जो स्टॉक हमने सिलेक्ट किया है ये भी volume के थ्रू ही सिलेक्ट किया है। ऐसे स्टॉक्स जिनके अंदर वॉल्यूम्स में एक्टिविटी आपको दिख रही है प्री मार्केट ओपनिंग में, यहाँ से वो स्टॉक आपको मिल जाएगा, आप उसको उठाओ, ट्रेड करो। प्राइस एक्शंस के अकॉर्डिंग आप रीड करो। जितने भी पहले के वीडियोज़ हैं, स्ट्रेटजीज जो हमने डाल रखी हैं, सब अच्छी अच्छी स्ट्रेटजीज हैं एक बेसिक लेवल पर। और अगर शुरुआती लेवल पर आप मार्केट में हो तो वो strategy बहुत हेल्प करेंगे आपके लिए। आप उसको उठाओ, प्रैक्टिस करो। ओके, और आज जो जिस तरह से हम लोग स्टॉक्स को एनालाइज करेंगे उसको भी देखो। कुछ अगर क्वेश्चन आता है, समझने में कुछ परेशानी हो रही है, कमेंट बॉक्स में आप अपने क्वेश्चंस को टाइप कर सकते हो, ज़रूर उसका हम रिप्लाई करेंगे। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग की। गोदरेज प्रॉपर्टी के माध्यम से हम कोशिश करेंगे देखने की कि सिर्फ और सिर्फ गोदरेज प्रॉपर्टी को ही नहीं, किसी भी और स्टॉक को अगर हमें रीड करना है तो क्या प्रोसेस होना चाहिए और कैसे हम उसको ट्रेड करेंगे। जितनी भी मार्किंग्स हमारी, इनको सबको हम डिलीट कर देते हैं यहाँ से। चलिए, बिल्कुल नेकेड चार्ट हो गया है। अब हम आएंगे लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए इसके अंदर क्या हुआ है। मॉर्निंग में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे। अभी भी देखिए मूवमेंट्स कितने बड़े बड़े हो रहे हैं। मूवमेंट्स, मूवमेंट्स देखिए काफ़ी बड़े बड़े मूवमेंट्स हो रहे हैं। वाह, प्रॉफिट्स भी यहाँ पर इंक्रीज हो रहे होंगे अपने थर्टीन थाउजेंड, लीजिए twelve thousand and thirteen thousand के प्रॉफिट्स पर हम आ चुके हैं। सिर्फ बात करते करते यहाँ चार से पाँच कैंडल्स में अपने प्रॉफिट्स काफ़ी अच्छी तरह से इंक्रीज हो रहे हैं, ये देखिए। एंड बेसिक सपोर्ट लेवल जो अपना टारगेट है वो तो सिक्सटीन हंड्रेड का लेवल है, यहाँ तक हम प्राइस के आने का वेट कर रहे हैं बहुत आराम से, मतलब इसको चलने देते हैं। जो अपना काम है एनालिसिस करने का, बहुत आराम से आप लोगों के साथ हम उसको डिस्कस करेंगे। प्रॉफिट्स हो रहे हैं, इनको चलने देते हैं। एंड कोई भी अभी बाइंग वगैरह का ऑर्डर हमारा भी लगा नहीं है, पर ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। देखिए सोलह सौ चौवालीस पर स्टॉप लॉस लगे हुए हैं और सोलह सौ सैंतीस पर अपनी एंट्री है एंड कोई भी बाइंग ऑर्डर भी हमारा नहीं लगा है। सो चलने देते हैं इसको, हम लोग आगे अपना काम करते हैं। चलिए, मॉर्निंग में गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के अंदर volume आई थी, जो तो हमें प्री मार्केट ओपनिंग में पता चल गया था कि इसके अंदर वॉल्यूम्स के इंक्रीज हुई हैं, वॉल्यूम्स ठीक ठाक आई हैं। अब आ जाइए सीधे डेली टाइम फ्रेम पर। कहीं से भी किसी भी मेथड से आप किसी भी स्टॉक को सिलेक्ट करो, हमें देखना ये होगा हायर टाइम फ्रेम पर उसकी पोजीशनिंग क्या है। ऐसा नहीं है कि किसी मेथड के थ्रू आपने स्टॉक को सिलेक्ट कर लिया, अब उसके अंदर रेड कैंडल देख के आप शॉर्ट कर दे रहे हो या बुलिश कैंडल देख करके आप बाई कर ले रहे हो, ये सब नहीं करना है। हायर टाइम फ्रेम पर जाना है, उसकी पोजीशनिंग देख, देखनी है हमको कि पोजीशनिंग क्या है बेसिकली। अब यहाँ पर देखिए आप वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। एक ये लो लगता है हमारा, हाई लगने के बाद में ये लो लगा, हाई, इतना मूवमेंट, इसको चलने दीजिए। अब देखिए क्या हो रहा है। अब यहाँ पर हमारा ये स्विंग लगा, मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट कैंडल भी बन रही है आज की, वो यही एक कैंडल बन रही है। ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च की जो कैंडल है, इसका हाई मेरे लिए आज के सेशन में इंपॉर्टेंट बन रहा है। दूसरी चीज़, अब हम देख रहे हैं कि आगे चल करके मार्केट ने इस लेवल पर क्या रिएक्शन दिखाया है हम लोगों को। आप देखिए, ये एक लाइन हमने पुटअप की, ओके। अब यहाँ पर देखिए एक जो मेरा स्विंग लगा है, फोर्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल के हाई पर हमारा ये एक स्विंग लगा, क्लियर है। अब जितनी भी लाइन्स हैं हम इनको सबको डिलीट कर देते हैं। बेसिकली हमने यहाँ पर दो लाइन्स अपनी ड्रॉ कर ली। अभी इसके आगे वॉल्यूम्स के क्या रोल वगैरह हैं, इनका अपना एक एडवांटेज होता है, इनका अलग अपना यूज़ करने का तरीका होता है। कम समय है, सिर्फ और सिर्फ जिस भी पॉइंट के ऊपर हम फोकस करें उसको अच्छी तरह से क्लियर कर पाएँ, तो इसीलिए वॉल्यूम्स को अभी हम ऑफ कर रहे हैं, सिर्फ प्राइस को देखिएगा। यहाँ पर देखिए प्राइस ने एक स्विंग लगाया और ये एक हाई लग गया मेरा और प्राइस यहाँ से नीचे गिर गया। अब प्राइस को रीड करिए यहाँ से, दो हमको एक मेजर लाइंस मिल गई हैं। अब यहाँ से देखिए क्या हो रहा है, प्राइस ने अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की, बट यहाँ से जो रेजिस्टेंस है ये प्रोटेक्टेड है और प्राइस ने एक साइडवेज मूवमेंट हम लोगों को यहाँ पर दिखाया। और जब प्राइस ने हमारे इन लेवल्स को डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट किया तो इसके अंदर इसके ब्रेकआउट देखिए वॉल्यूम्स के किस तरह के हो रहे हैं। यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिख जाएंगे, मतलब एक सपोर्ट के ऊपर प्राइस जब है, एक सपोर्ट के ऊपर रेजिस्टेंस के नीचे जब प्राइस है, तो इसके अंदर के मूवमेंट साइडवे हो रहा है। अब साइडवे मूवमेंट के बाद में प्राइस ने एक सपोर्ट यहाँ पर बनाया, क्योंकि इसी रेजिस्टेंस को ब्रेक करके प्राइस अप साइड की तरफ गया था। जो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, जब हम डिस्कशन करते हैं तो थोड़ा सा लंबा वीडियो हो जाता है। हमने दो तीन बार ये चीज़ आप लोगों के साथ डिस्कस की है कि वो टैलेंट नहीं है अपने पास कि पाँच मिनट की चीज़ को हम तीन मिनट में बोल दें और पाँच मिनट में जो पॉइंट्स हम आपको क्लियर करना चाह रहे थे तीन मिनट में भी वही पॉइंट क्लियर हो जाए, तो ऐसा नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। समय लगता है इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करने में। यहाँ पर हम लोग फिर से हम वही बोलेंगे कि किसी इंडिकेटर का यूज़ नहीं कर रहे हैं कि किसी ने क्रॉस ओवर किया हमने शॉर्ट कर दिया, क्रॉस ओवर हुआ हमने बाई कर लिया, ऐसा नहीं होगा। किसी भी लेवल पर हमें आइडेंटिफिकेशन अगर करना है तो लेवल्स को रीड करना पड़ेगा। अब ये वाला मेरा एक रेजिस्टेंस बना है ना, ये रेजिस्टेंस प्राइस अब अप साइड की तरफ गया इसने ये रेजिस्टेंस डिक्लेयर कर दिया, ये क्लियर है, ये कंफर्म रेजिस्टेंस मेरा बन गया। प्राइस अपने इस सपोर्ट और रेजिस्टेंस के अंदर एक साइडवेज मूव हमको शो कर रहा है और यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमने देखे थे किस तरह के हुए थे। अभी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जाने के बाद में मार्केट ने क्या किया है, अगेन इस रेजिस्टेंस लेवल के पास में आई है। इस चीज को समझते चलिएगा। अगेन मार्केट हमारे इस रेजिस्टेंस लेवल के पास में आई है। कौन से लेवल? 1639.70, 1639.70 इस लेवल के पास में आई है। अब यहां पर देखिए क्या हो रहा है, प्राइस ने वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट किया और डाउन साइड की मूव हम लोगों को शो की और अगेन मार्केट 1639.70 इसके ऊपर चली। क्लियर है? अभी ये लेवल्स हमने ड्रॉ कर लिए, वापस से हम लोअर टाइम फ्रेम पर चलेंगे। अब लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, कुछ, कुछ समझ में आ रहा है किस तरह से लेवल्स यहाँ पर वर्क कर रहे हैं अपने, कैसे यहाँ पर हमें आइडेंटिफिकेशन मिल रहा है, किस तरह से जो प्राइस है ये अपने लेवल्स के पास में रिएक्ट कर रहा है। मॉर्निंग की फर्स्ट कैंडल, मॉर्निंग की फर्स्ट कैंडल से शुरुआत करते हैं। फर्स्ट कैंडल हमारी बेरिश कैंडल थी। बेरिश कैंडल क्या शो कर रही है? सबसे पहले तो यहाँ पर profit booking plus selling pressure, और इस सेलिंग प्रेशर के बाद में मार्केट ने इस रेजिस्टेंस के पास में किस तरह से रिजेक्शन हम लोगों को दिखाया है। 1638.70 एक लाइन ड्रॉ करते हैं, 1638.70 और 1639.70, इन दोनों लाइंस के बीच में जस्ट सिर्फ और सिर्फ एक रुपए का फर्क है। वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक रुपए का फर्क है इन पूरी लाइंस के लेवल्स के बीच में। हम चाहते तो 1639.70 के आसपास भी एंट्री अपनी ले सकते थे। अब एग्जैक्ट वहां पर एंट्री नहीं है, एक रुपये थोड़ा सा नीचे। कंफर्मेशन जब लेने का वेट करोगे तो होता है कभी कभी एंट्रीज लेट मिलती हैं, तो एक रुपया थोड़ा सा हम लोग लेट हुए यहाँ पर। अब यहाँ पर स्टॉप लॉस जो हमारा लगा, जस्ट हमने स्विंग हाई पर अपना स्टॉप लॉस रखा। सोलह सौ चौवालीस रुपए का मेरा स्टॉप लॉस आया, 1644, ये मेरा स्टॉप लॉस है। या यहाँ पर 1639.70 कर देते हैं। अभी हम क्यों करने बताते हैं आपको। 1639 ये एग्जैक्ट वो अपनी मार्किंग है जो अभी हम लोगों ने हाई टाइम फ्रेम पर की थी। इसके नीचे मार्केट की एक्टिविटी देखिए आप क्या हो रही है, क्या यहाँ पर मार्केट कर रही है। लोज लग रहे हैं ना, और हाई से प्राइजेस के अंदर रिजेक्शन शो हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए सिर्फ एक इस कैंडल को छोड़ दो तो बाकी सभी कैंडल्स ने रिजेक्शंस ही दिखाए हम लोगों को। और ये जो रिजेक्शंस हैं ये शो करते हैं कि जिन लेवल से हम काम करना चाह रहे हो, जो हमारा व्यू है वो कहीं ना कहीं सही हो सकता है। हमने क्या किया, इस लेवल के पास से अपने एंट्री के कंफर्मेशंस लिए, स्विंग हाई के ऊपर कैलकुलेशंस के बाद में 1644 का स्टॉप लॉस लगाया और टारगेट के लिए हम वेट कर रहे हैं हमारा सोलह सौ रुपये का लेवल। ये मेरा एक राउंड नंबर है।
हम वेट कर रहे हैं कि प्राइस हमारा one six double zero point three zero तक आए और हम यहाँ से बाहर निकलेंगे। अभी क्यों निकलेंगे? देखिए सोलह सौ रुपये का जो लेवल है, हम डेली टाइम फ्रेम पर चलें, अभी आपको समझ में आ जाएगा सब। ये सपोर्ट लेवल्स हैं, ये देखिए ये सपोर्ट लेवल्स हैं, सोलह सौ रुपये के जो लेवल है हमारा। मार्केट अगर यहाँ तक आती है, जो कि उम्मीद है, चांस है कि आज के दिन मार्केट यहाँ तक गिर सकती है, और अगर इसके नीचे भी ब्रेकआउट हुआ तो मार्केट इसके नीचे भी आ सकती है। तो जब आएगी सोलह सौ रुपये के लेवल पर तब हम देखेंगे कि इसके अंदर की एक्टिविटीज़ क्या हो रही हैं। फिलहाल अभी का जो अपना व्यू है सोलह सौ रुपये पर हम कोशिश करेंगे कि जितने भी हमारे टारगेट्स वगैरह हम सारे के सारे बुक करें और निकल जाए, अगर मार्केट सोलह सौ तक आती है। और अगर नहीं आती है वो ऊपर ही निकल जाना है, यानी कि जितना मूव, ये भी तो हो सकता है ना कि जितना मूव हुआ ये ऊपर चली जाए वापस। बहुत बार ऐसा हुआ है ना कि हम लोग अपने टारगेट्स तक पहुंच गए और वापस स्टॉप लॉस <laughs> हिट करवा देते हैं। तो ठीक है, देखें कि मार्केट अगर अप साइड की तरफ जाती है, कोई रिवर्सल्स हमको दिखते हैं तो हम निकलने की कोशिश करेंगे, अदरवाइज वेट करेंगे। कोई बड़ा मूवमेंट होता है या फिर कोई एक्टिविटी हम करते हैं तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। Traders, काफ़ी अच्छा दिन रहा आज का और प्रॉफिट्स जो हमको सोलह सौ रुपये के लेवल पर बुक करने थे, प्राइस को हमने बोला था कि करीब करीब ये एक परसेंट तक और गिर सकता है सोलह सौ अस्सी रुपये के लेवल तक, और अभी देखिए कहाँ पर ट्रेवल कर रहा है, डेढ़ दो परसेंट और नीचे ही गिर चुका है। तो अभी भी हम मार्केट के अंदर बने हुए हैं और ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट चल रहा है twenty seven thousand one hundred and eighty rupees के हम प्रॉफिट में बने हुए हैं इसके अंदर। और अब हम यहाँ से बाहर निकलेंगे, ज़्यादा भी इसको होल्ड नहीं करेंगे। तो जल्दी से बाहर निकलते हैं, ऑर्डर बुक में जाएंगे, स्टॉप लॉस सबसे पहले cancel and stop loss cancel करने के बाद में पोजीशन बुक ट्वेंटी एट थाउजेंड पंद्रह fifteen seventy four seventy three seventy two fifteen seventy three seventy two. चलिए यहाँ पर आते हैं positions fifteen seventy two, order confirmed, चार सौ सोलह क्वान्टिटीज निकल गई, फिफ्टीन सेवेंटी टू, ओके काफ़ी क्वान्टिटीज़ अपनी निकल गई हैं, वन एटी एट क्वान्टिटीज़ हमारी भी बची हुई है। लीजिए सारी क्वान्टिटीज़ हमारी निकल गई, ओके। <laughs> तो आज का ट्रेड हमारा पूरी तरह से ख़त्म होता है एंड ऑर्डर बुक में चल के देख लेते हैं। देखिए जितनी क्वान्टिटीज़ थी चार सौ पचास क्वान्टिटीज़ लगभग, जितनी भी क्वान्टिटीज़ जितनी भी क्वान्टिटीज़ थी सारी की सारी हमारी निकल गई। पंद्रह सौ बहत्तर पर हमने एग्जिट मारी है यहाँ से एंड फिफ्टीन सेवेंटी टू पर ही हमारा एग्जिट का सारा का सारा ऑर्डर लगा था। सिक्सटीन फोर्टी फोर हमारा स्टॉप लॉस था, सिक्सटीन थर्टी सेवन हमारा जितनी भी क्वान्टिटीज़ थी हमने यहाँ से शॉर्ट की हुई थी। सो आज का ट्रेड हमारा यहीं पर ख़त्म होता है। आई होप कि जो सिस्टम, जो स्टॉक सिलेक्शन का प्रोसेस, जो मेथड ने बताया है, आपने उसको देखा होगा, समझा होगा, और जैसे हमने स्टॉक्स को रीड किया है, ट्रेड किया है, क्योंकि स्टॉक सिलेक्शंस तो चलिए ठीक है, काफ़ी अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमारा ये रहा। अब देखिए एक बार हम इसको मेजर कर ही लेते हैं। देखिए ये स्ट्रेच टारगेट है हमारा। एक्चुअल जो हमको अपने प्रॉफिट्स बुक करने थे वो सोलह सौ रुपये के लेवल्स पर बुक करने थे।
स्टॉप लॉस एरिया और ये वाला पॉइंट।
तो वन रेशियो फाइव के लिए ट्रेड हमने Execute किया था और कुछ समय के बाद हमको हमारा टारगेट मिला, लेकिन इसके आगे हमने और स्ट्रेच कर दिया अपने टारगेट्स को और इस वक्त जो हम अपना रेशियो निकाला है हमने one ratio eight point four five का स्टॉप रेशियो है हमारा।
तो।
काफ़ी डिसेंट सा प्रॉफिट है हमारा intraday सेशन के अकॉर्डिंग और ये हमारा स्ट्रेच टारगेट है आज के लिए। यहाँ से हम बाहर निकल चुके हैं बिकॉज ये देखिए जो आप लेवल देख रहे हैं ना, यहाँ पर market last to last trading session में सपोर्ट लिया था इसने, मार्केट नीचे आई थी, अगेन इस लेवल को क्लोज कर देने के बाद में यहीं से ऊपर चली गई थी और इस वक्त जो हमने अपना प्रॉफिट्स बुक किया है एग्जैक्ट इसी लेवल पर बुक कर लिया है फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के आसपास। तो ट्रेड हम यहीं पर अपना ख़त्म करते हैं। जो चीज़ अभी हम आपसे बोल रहे थे स्टॉक सिलेक्शन, स्टॉक सिलेक्शन का जो मेथड हमने आपको बताया है आज के वीडियो में, उसको देखिएगा, प्रैक्टिस करिएगा और फिर से हम बोल रहे हैं कुछ कम क्वांटिटीज़ के साथ में पहले इसकी प्रैक्टिस करिए आप। ए कैटेगरी के स्टॉक्स को हमने इसलिए बोला है क्योंकि वो थोड़ा सा सेफ रहेंगे, वॉल्यूम्स भी अच्छी आते हैं। ऐसा नहीं कि बी और सी कैटेगरी के जो स्टॉक्स उनके वॉल्यूम्स नहीं है, लेकिन ए कैटेगरी के ज़्यादा साफ सुथरे स्टॉक होंगे, इसीलिए उनको कैटेगरी वाइज डिवाइज डिवाइड भी किया गया है। ए को देखिए, बी और सी को, लेकिन वन से लेकर के टेन तक जितने भी स्टॉक्स आ रहे हैं आप उन सभी स्टॉक्स को देखो, उन्हीं सब सारे स्टॉक्स को ऑब्जर्व करो और समझने की और सीखने की कोशिश करो, प्रयास करो। और प्राइस रीडिंग को लेकर के जो डेली हम वीडियोस अपलोड करते हैं आप उनको देखो, कुछ डाउट्स होता है, कन्फ्यूजन्स होती है, आप हमसे पूछ सकते हो। इससे पहले जो वीडियोज़ हमने अपलोड कर रखे हैं आप उनको देख सकते हो। तो कुल मिलाकर के सीखने की और मार्केट को समय देने की कोशिश करो। यहाँ एक दिन, दो दिन, तीन दिन और एक हफ्ते में कुछ होने वाला नहीं है। प्रोफेशनली अगर आपको किसी भी फील्ड में सक्सेस होना है तो समय चाहिए होगा। एजुकेशन के ऊपर अपना इन्वेस्ट कीजिए, समय दीजिए मार्केट। मार्केट देखिए और भी नीचे जा रही है, अगर हम बने होते तो 76 से भी 69, छः रुपये और मार्केट नीचे चली गई है। <laughs> तो इसको जाने देते हैं। आज का जो हमारा ओवरऑल प्रॉफिट है twenty nine thousand two hundred and fifty rupees का प्रॉफिट है। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। कोई भी स्टॉक जो हाई प्रोबेबिलिटी के होते हैं उसे हम अपने प्राइवेट और पब्लिक ग्रुप दोनों में ही शेयर करते हैं। प्राइवेट ग्रुप में कुछ स्टॉक्स उनके डायरेक्शन के साथ शेयर किए जाते हैं एंड पब्लिक ग्रुप में कुछ स्टॉक्स हम देते हैं डायरेक्शन के साथ भी देते हैं और विदाउट डायरेक्शन भी देते हैं। तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, काफ़ी सारी हेल्प आपको मिल सकती है स्टॉक्स की प्रैक्टिस के लिए। Thank you and we will meet again.